तो हमने कल यहाँ तक कर लिया था, ठीक है। मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट पे हम आ गए थे, आज डिस्कस कर लेंगे। उसके पहले हम देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है, जो कि हमने कल देखा था। विलियम हार्वे से क्वेश्चन आएगा, मोस्टली में हमें मीजोडर्म लगाना है, graveyard blood bank receive only O two blood, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन, ठीक है। हीम वाले पार्ट में एफ ई होता है जहाँ पे oxygen का बाइंडिंग होता है, ठीक है, ये वेरिएबल होता है, ठीक है। Globulin O two R B C जो है ओ टू का नाइन्टी सेवन परसेंट ट्रांसपोर्ट करता है और आर बी सी बीस से पच्चीस परसेंट सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट करता है in the form of carbamino haemoglobin की वजह से, ठीक है। और majority of the carbon dioxide है, मतलब कि सेवेंटी परसेंट वो blood से होते हैं, ना कि आरबीसी से होते हैं। यहाँ पे एग्जामिनर खेल सकता है in the form of bicarbonate ion. कौन फैसिलिटेट करता है? कार्बोनिक एनहाइड्रेज, मतलब कि blood में कार्बोनिक एनहाइड्रेज जो कि फास्टेस्ट कैटलेज है, ये तो प्रेजेंट होता ही होता है, प्लस ग्लाइकोलेट एंजाइम भी होता है, because वहाँ पे एनारोबिक रिस्पिरेशन होता है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ऑल की जगह वो कुछ और कर देगा, ठीक है। यहाँ से सी ओ टू क्वेश्चन आ सकता है, इसेंशियल में hormones, आयंस, मिनरल्स ये हो सकता है। ऑल्सो से मतलब कि बनाया जा सकता है, मतलब कि ऑल्सो मतलब कि nutrients तो आएगा ही और वेस्ट कंटिन्यूसली जाएगा। ये वेन हो आर्टरीज हो, ये दोनों प्रोसेस होते रहेंगे, कंटिन्यूसली होंगे। यहाँ से क्वेश्चन आ रहा है टू the cell मतलब कि nutrients की बात हो रहा है, फ्रॉम the cell मतलब कि कैटाबॉलिक वेस्ट की बात हो रहा है, ग्रुप ऑफ एनिमल यहाँ पे प्लांट कर देगा, कुछ और कर देगा, ठीक है। स्पॉन्जेस का एग्जांपल दे देगा, स्पॉन्ज साइकोन पोरीफेरा, सिलेंट्रेट्स से एग्जांपल दे देगा, बॉडी कैविटी, ठीक है। विद इन होता है हायर ऑर्गेनिज्म, मोस्ट कॉमनली होता है, ठीक है। मोस्ट ऑफ हायर ऑर्गेनिज्म मतलब कि लिम्फ भी हायर ऑर्गेनिज्म में है, यहाँ पे सर्टेन ट्रांसपोर्ट ही होता है लिम्फ में, ठीक है। ये क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद डायमीटर हमने देख ही लिया था सेल वाले चैप्टर में, सेवन नैनोमीटर कैसे याद किए थे, पीएच से याद कर लिए थे, ठीक है। Blood को special connective tissue, false connective tissue या फिर fluid connective tissue, liquid connective tissue या फिर वस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू हमने बोला था। क्यों बोला था? Because इसमें फाइबर्स एब्सेंट थे, ठीक है। मैट्रिक्स प्रोड्यूस हो रहा था लिवर से, लिम्फॉइड ऑर्गन से एक हो रहा था गामा ग्लोबुलिन, ठीक है। Blood, यहाँ पे blood की जगह कुछ और कर देगा, ठीक है। Blood is special connective tissue की जगह आरबीसी कर देगा, कुछ भी कर देगा, ठीक है। फ्लूइड मैट्रिक्स plasma जिसको बोलते हैं, फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। Plasma की बात करें आइसोटोनिक अल्कलाइन, ठीक है। यहाँ से nutrients का मेनली जो फंक्शन होता है, ठीक है। यूरिन कलर येलो क्यों होता है? यूरोक्रोम की वजह से होता है। कोलाजन जो होता है most abundant protein in body होता है। खून की बात करें तो एल्ब्यूमिन होता है, लेकिन अगर स्टेटमेंट में दे तो ये तीनों मेजर प्रोटीन हम डाल देंगे, ठीक है। ट्रिपल हेलिकल स्ट्रक्चर किसने दिया था? जी एन रामचंद्रन ने दिया था, ठीक है। अब हम बात करेंगे plasma की। Plasma में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ सकता है? स्ट्रॉ कलर है, विस्कस है, ठीक है। नियरली फिफ्टी फाइव परसेंट मतलब कि blood में सबसे ज़्यादा है, ठीक है। नाइन्टी से नाइन्टी टू परसेंट उसका जो है water है, ठीक है। सिक्स टू एट परसेंट जो है ये proteins है and minor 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 small amounts of minerals हैं, ठीक है। स्मॉल अमाउंट्स ऑफ मिनरल्स है, स्मॉल की जगह कुछ और दे देगा, ठीक है। Straw colour pale yellow colour क्यों है? बिलिरुबिन की वजह से या फिर प्रोटीन हम डाल देंगे, ठीक है। हीम की टूटने की वजह से बनता है, विस्कस होता है because of protein, ठीक है। फिफ्टी फाइव परसेंट होता है पूरे blood में, सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। ऊपर आता है तो डेंसिटी इसका कम होगा, ठीक है। इतना परसेंट water होता है, प्रोटीन सिक्स टू एट परसेंट होता है। क्वेश्चन आता है फिब्रिनोजेन जो होते हैं, प्रोथ्रोम्बिन जो होते हैं इनएक्टिव होते हैं, ठीक है। प्रोथ्रोम्बिन के सिंथेसिस के लिए लीवर विटामिन के निकालता है, उसकी वजह से ये होता है, ठीक है। <clears throat> प्रोथ्रोम्बिन और ये फिब्रिनोजन इनएक्टिव होते हैं। प्रो फिब्रिनोजन का एक्टिव फॉर्म होगा, फिब्रिन किस चीज़ से बनेगा, थ्रोम्बिन से बनेगा। प्रोथ्रोम्बिन का एक्टिव फॉर्म होता है, थ्रोम्बिन किस चीज़ से बनेगा, थ्रोम्बोकाइनेज से बनेगा। ये बिगेस्ट PlasmaProteins होते हैं, लेकिन इनका जो क्वांटिटी है वो कम होता है, ठीक है। ग्लोबुलिन मेनली हम डिफेंस की बात करते हैं, ठीक है। कौन बनाता है, लिम्फॉइड ऑर्गन इसको बनाता है, बी सेल्स बनाते हैं। एल्ब्यूमिन की बात करेंगे तो ब्लड ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करते हैं, इनका रेशियो हमने देख लिया था, मेजर प्रोटीन है, ठीक है। मैक्स PlasmaProteins है, सबसे ज़्यादा होते हैं, ठीक है। Then after हमने डिफ़ॉल्ट में बात किया था हीमोग्लोबिन के, जब भी बात करें डिफॉल्ट में हम दो अल्फा दो बीटा चेन लेकर, अगर एग्जामिनर स्पेसिफिकली फीटल के बारे में पूछे तो इसमें दो अल्फा दो गामा ग्लोबुलिन की बात करेंगे, जिसका बाइंडिंग अफिनिटी टुवर्ड्स ओ टू ज़्यादा होता है, ठीक है। बी एम आर इसका because baby का ज़्यादा होता है। अच्छा, फर्स्ट आरबीसी बोले कहाँ पे बनता है, तो योक सैक में बनता है, ठीक है। योक सैक में बोलता है फर्स्ट आरबीसी, ठीक है। एम्ब्रियोनिक कंडीशन में आरबीसी कहाँ कहाँ होता है, एरिथ्रोपोइसिस कहाँ कहाँ होता है, liver, spleen, placenta, thymus, yolk sac में होता ही है, ठीक है। लेकिन डिफॉल्ट एरिथ्रोपोइसिस कहाँ होता है, रेड बोन मैरो, मतलब कि सम बोन मैरो में होता है, ठीक है, माइलोइड टिश्यू में, ठीक है, जो कि डिफॉल्ट है। अच्छा, सबसे ज़्यादा कहाँ पे होगा, तो हम बेबी में सबसे ज़्यादा ब्लड बनेगा, ठीक है। एक एक मिलियन बढ़ा दो, इसका फाइव पॉइंट फाइव मिलियन है तो एक मिलियन यहाँ पे बढ़ा दो, six point six five million per M M of cube, यहाँ पे एग्जामिनर खेल करेगा, यहाँ पे करेगा, ठीक है। बेबी में सबसे ज़्यादा, उसके बाद मेल में ज़्यादा होता है। क्यों मेल में ज़्यादा है, बेबी का तो हमने देख लिया कि इसमें अफिनिटी ज़्यादा है, ठीक है। हीमोग्लोबिन का जो गामा ग्लोबुलिन है, अल्फा बीटा गामा, इसमें दो गामा ग्लोबुलिन अफिनिटी ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन मेल में क्यों, because mail में का जो किडनी एरिथ्रोपोइटिन सिक्रीट करता है, तो एरिथ्रोपोइटिन कौन सिक्रीट करता है, किडनी करता है, ठीक है। स्टिमुलेट करता है एंड्रोजन को, मतलब टेस्टोस्टेरोन को, तो फाइव से five point five million per M M cube होता है, ठीक है। तो बेबी मेल और मेन वुमेन कम कम होता है, फोर से four point five per M M cube होता है, ठीक है, कम होता है because menses वगैरह होता है, ठीक है। इनका रेशियो हमने देख लिया था, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, सबसे ज़्यादा आरबीसी, प्लेटलेट, डब्ल्यूबीसी। लेकिन अगर सेल की बात करें तो ये सेल नहीं है, ठीक है, ये फ्रेगमेंट ऑफ सेल है, तो ये दोनों ऐसे कर देंगे, ठीक है। इनका रेशियो हमने देख लिया था। यहाँ से क्वेश्चन आता है, लैक की जगह कुछ और कर देगा, यहाँ थाउजेंड है तो कुछ और कर देगा, ठीक है। हाइपरटोनिक पतला है, श्रिंक हो गया, हाइपोटोनिक मोटा है, ब्रस्ट हो गया, ठीक है। <clears throat> आरबीसी अगर इंक्रीज हो रहा है, एबनॉर्मल पॉलीसाइटीमिया, हिल स्टेशन एक्लेमेटाइजेशन वाला प्रोसेस हम देखे थे, अगर डिक्रीज हो गया, ठीक है, ठीक है, तो इसको एनीमिया बोलेंगे, अगर डिक्रीज हो गया तो एनीमिया बोलेंगे, ठीक है। तो मैक्रोसिटिक एनीमिया हो सकता है due to the deficiency of cobalamin, destroy जाएगा स्प्लीन में, किसी काम का नहीं है। Microcytic anaemia due to deficiency of iron हो सकता है, ये भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। नॉर्मोसिटिक एनीमिया हमें देखे थे एक्सीडेंट में, ठीक है, अगर कैपिलरी फट गया, ब्लड बाहर निकल रहा है तो बीपी तो कम हो जाएगा, ब्लड जो प्रेशर निकालता है वो तो कम हो जाएगा, लेकिन पल्स रेट जो हार्ट रेट है वो तो ज़्यादा हो जाएगा, because heart rate उस चीज़ को कंपनसेट करने का कोशिश करेगा, ठीक है। और यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, फिब्रिनोजन, क्लोटिंग और कोगुलेशन ऑफ ब्लड, यहाँ से ग्लोबुलिन का जो प्राइमरीली रोल है, मतलब ट्रांसपोर्ट तो करता है, डिफेंस मैकेनिज्म में भी रोल है, क्वेश्चन है। एल्बुमिन ऑस्मोटिक बैलेंस बनाता है, क्वेश्चन है, ठीक है। Plasma में स्मॉल अमाउंट ऑफ मिनरल्स होते हैं, because हमने देखा नाइन्टी टू 90 से 92% वाटर होता है, 6 टू 8% तो हमारा प्रोटीन होता है। तो हमारा स्मॉल अमाउंट ही बचा ना, तो स्मॉल अमाउंट ऑफ मिनरल्स होते हैं, ये सभी इनऑर्गेनिक है, sodium, calcium, magnesium, bicarbonate, chloride ion होते हैं, ठीक है। और ये ऑर्गेनिक चीज़ें भी होती है, glucose, amino acid, lipids etcetera are also present in the plasma. As यहाँ से स्ट्रक्चरल रीजन को क्वेश्चन आ जाएगा, ऑलवेज ऑलवेज हमेशा हमेशा इन ट्रांजिएट होते हैं, ठीक है। फैक्टर्स, कोगुलेशन, ब्लड प्रेजेंट, ये हमेशा इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं, ठीक है। इनएक्टिव फॉर्म इसका, इसकी बात हो रही है, ठीक है। अगर plasma यहाँ पे ब्लड कर देगा, plasma के में ये सब हटा दें, ठीक है, फिब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन ये सब हटा दें, ठीक है, क्लॉटिंग फैक्टर्स हटा दें, तो ये सीरम बचेगा। सीरम में क्या क्या बचा, तो ये सब तो हटा ही दिए थे, तो एंटीबॉडी और एल्ब्यूमिन सीरम में रहेगा, ठीक है। कैल्शियम जो है मैंडेटरी फैक्टर है, क्लोटिंग कटायन है, को फैक्टर है, मैंडेटरी फैक्टर है ये, ठीक है। रिमूवल कर दें तो प्रिवेंट हो जाएगा क्लोटिंग, कैस्केड ही रुक जाएगा, ना कि डिले होगा, ठीक है। क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। नेम फॉर्म्ड एलिमेंट की हम जब बात करते हैं तो फॉर्म्ड एलिमेंट में तीन चीज़ों की बात करते हैं, ठीक है, एरिथ्रोसाइट, लिकोसाइट, प्लेटलेट्स, जिसमें लिकोसाइट फ्रेगमेंट ऑफ सेल है, ना कि सॉरी सॉरी प्लेटलेट्स जो थ्रोम्बोसाइट है ये फ्रेगमेंट ऑफ सेल है, ना कि सेल, ठीक है। इसमें न्यूक्लियस नहीं होता है, ठीक है, इसमें न्यूक्लियस होता है, लेकिन ये तीनों डिवाइड नहीं करते हैं, ठीक है। क्लटली इसको फॉर्म्ड एलिमेंट हमने बोला, जो पैक्ड सेल वॉल्यूम होता है, ठीक है, 45% ये होते हैं, ठीक है। एरिथ्रोसाइट हमने देखा सिंगल येलो कलर का दिखेगा, लेकिन ग्रुप में रेड कलर का दिखेगा। मोस्ट अबंडेंट होता है, मोस्ट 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 अबंडेंट होता है, ठीक है, ब्लड में। अगर डब्ल्यूबीसी का मोस्ट अबंडेंट बोले तो न्यूट्रोफिल होता है। Never let monkey eat banana. इनका काम क्या होता है कि ट्रांसपोर्ट में काम होता है, ठीक है। 97% तो ओ टू का ट्रांसपोर्ट करता है, 20 से 25% सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट करता है। एम्स का क्वेश्चन है, ठीक है। हेल्दी मैन, मैन, मैन यहाँ, यहाँ पे लिखा है, फीमेल नहीं लिखा है। Healthy man has average, average, ठीक है, हेल्दी मैन है average 5 million to 5.5 million of RBC per mm of cube, ठीक है। RBC are formed in the red bone marrow, ठीक है, रेड बोन मैरो या फिर सम बोन मैरो, ठीक है, रेड बोन मैरो या फिर सम बोन मैरो, ठीक है, रेड, हर एक बोन मैरो में सम बोन मैरो, कौन सा, रेड बोन मैरो, ठीक है। In the adults, adults male की बात यहाँ पे की गई है कि मेल में इतना होता है, ठीक है। आरबीसी, ठीक है, डिवॉइड ऑफ न्यूक्लियस होता है, इन्यूक्लिएटेड होता है, मोस्ट, यहाँ से क्वेश्चन फ्रेम करते हैं मोस्ट ऑफ द मैमल्स में, ठीक है, मैमल्स में ये होता है, ठीक है, कैमल लामा में न्यूक्लियस होता है, ठीक है। और बाइकॉनकेव शेप होता है ताकि सरफेस एरिया को बढ़ाया जा सके। ऑर्गेनल एब्सेंट क्यों थे? Because to fix more haemoglobin, purpose जो ओ टू का ट्रांसपोर्ट था वो अटेन हो सके। Packed cell volume is equal to haematocrit volume almost हमने देख लिया था। They have red colour iron containing complex protein, ठीक है, यहाँ पे कॉम्प्लेक्स प्रोटीन है, ठीक है। और ये देखो, ठीक है, हीमोग्लोबिन जो है, हीमोग्लोबिन is a complex protein, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम एंजाइम कॉम्प्लेक्स थ्रोम्बोकाइनेज की बात, थ्रोम्बोकाइनेज क्या है, एंजाइम कॉम्प्लेक्स है, और हीमोग्लोबिन क्या है, कॉम्प्लेक्स प्रोटीन है, ठीक है। तो this is have to be remembered that haemoglobin is a complex protein, ठीक है। और जो कलर है और नेम है एरिथ्रोसाइट का, ये हीमोग्लोबिन की वजह से ये, या फिर ल्यूकोसाइट भी कलरलेस होता है because of deficiency of haemoglobin, ठीक है।
हेल्दी इंडिविजुअल में बारह से सोलह ग्राम हीमोग्लोबिन होता है, every hundred M L fifty M L कर देगा, टू हंड्रेड एम एल कर देगा, ठीक है, ग्राम की जगह कुछ और देगा, पर एम एम क्यूब कर देगा, तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। Significant role transport of respiratory gases, सिर्फ oxygen नहीं बोला है, मतलब कि ये दोनों का ट्रांसपोर्ट होगा, कार्बोमिनो हीमोग्लोबिन बीस से पच्चीस परसेंट, ठीक है। एवरेज लाइफ, अ, चार महीने का होता है, ठीक है, डिस्ट्रॉय होगा स्प्लीन में, प्लेटलेट्स भी यहीं पे होता है, ठीक है। एक हीमोग्लोबिन चार oxygen के मॉलिक्यूल्स को ट्रांसफर करता है, ठीक है। वन ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन में one point three six M L of oxygen होगा, ठीक है। इसमें न्यूक्लियस वगैरह नहीं था तो एंजाइम न्यूक्लियस वाले एक भी नहीं होंगे, ठीक है। Krebs cycle, E T S, aerobic respiration नहीं होगा, डीएनए नहीं होगा because mitochondria नहीं था तो एरोबिक रिस्पिरेशन नहीं होगा, ठीक है। क्रेब्स साइकिल, ईटीएस वगैरह नहीं चलेगा, ठीक है। एनारोबिक होगा, एनारोबिक होगा तो उसके लिए एंजाइम चाहिए, ग्लाइकोलेट एंजाइम होगा, ठीक है। अ, ग्लाइकोलाइसिस होगा, स्ट्रोमेटिन स्पॉन्जी साइटोस्केलेटन होगा इसके पास, कार्बोनिक एनहाइड्रेस ये भी एंजाइम होगा, ये भी एंजाइम होगा, ठीक है। डोनेंस मेम्ब्रेन इसको बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट ल्यूकोसाइट में हम आ गए हैं, डिफेंस में इसका प्राइमरली रोल डिफेंस में है, ठीक है। और ऑल्सो नोन है white blood cells, W B C, white blood cell नाम है लेकिन ये वाइट नहीं होते, एज they are, यहाँ से असर्शन रीजन क्वेश्चन, कलरलेस होता है ये due to lack of haemoglobin, हमने देखा था नाम और नाम कलर और कलर, अ, हीमोग्लोबिन के बेस पे था। दे आर न्यूक्लिएटेड लेकिन डिवाइड नहीं होंगे, they are relatively lesser, relatively lesser होते हैं, ठीक है, ऑलवेज नहीं, रिलेटिवली, यहाँ से एग्जामिनर खेलेगा। विच नंबर एवरेज इतना छः हज़ार से आठ हज़ार पर M M cube of blood होता है, ठीक है। अच्छा, प्लेटलेट्स जो है ये लैक में होता है, पर एम एम क्यूब नहीं होता है because वो सेल नहीं है, तो ऐसे भी हम याद कर सकते हैं, ठीक है। ल्यूकोसाइट जो होते हैं जनरली डब्ल्यू बी सी जो है शॉर्ट लिव्ड होता है, जनरली होते हैं, यहाँ से एग्जामिनर खेलेगा, हैव टू बी दो मेन कैटेगरी है इनका, ठीक है। On the basis of granules present in their cytoplasm, granulocyte, agranulocyte. Granulocyte की बात करें तो बी ई एन बेंटेन से हम याद कर लेंगे कि बेसोफिल, इओसिनोफिल, न्यूट्रोफिल, या फिर ऐसे भी याद करते हैं बेस, एसिडिक, एसिडोफिल और न्यूट्रल, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हैं। वाइल लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट जो है ए ग्रेनुलोसाइट, एम एल से इनको याद करते हैं, एम ए ग्रेनुलोसाइट। क्वेश्चन आता है कि which of the following is, uh, not part of agranulocyte, which of the following is part of granulocyte, ऐसे हम याद कर सकते हैं ग्रेनुलोसाइट, बी ई एन और ए ग्रेनुलोसाइट, ठीक है। अच्छा, ग्रेनुलर ए ग्रेनुलर में अगर कंफ्यूज हो जाए तो कैसे हुआ, देखो बी एन ये कुछ ना कुछ सिक्रीट करते हैं, ठीक है, इनमें पॉलीमॉर्फिक न्यूक्लियस है, ठीक है। लेकिन देखो ग्रेनुलोसाइट जो होते हैं, ग्रेनुलोसाइट मल्टीलोब न्यूक्लियस होता है, देखो इसमें दो न्यूक्लियस है, इसमें एस शेप का है, ठीक है, दो से तीन है, ठीक है, इसमें you know P M N L है, इसका न्यूक्लियस तीन से पाँच है, लेकिन इनका देखो एक ग्रेनुलोसाइट का एक ही न्यूक्लियस है, ठीक है। तो ऐसे ही हम देख लेंगे। और ग्रेनुलोसाइट जो होता है मल्टीलोब न्यूक्लियस तो होते ही हैं, बेन से हमने याद किया था, ठीक है। देन आफ्टर ये क्या होता है, इनका जो नेम होता है इओसिनोफिल, ऐसे, अ, बेसोफिल, अ, न्यूट्रोफिल, ठीक है, बी ई एन, ठीक है, इओसिनोफिल, इनका जो नेम है based on staining property of their granules के बेस्ड पे इनका नेमिंग हुआ है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट, ठीक है। वाइल लिम्फोसाइट मोनोसाइट एक granular, neutrophil are the most abundant, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो हम यहाँ पे देख ले, नेवर लेट मंकी ईट बनाना से हम याद कर लेंगे, ठीक है। ये देखो बी ई एन, ये ग्रेनुलोसाइट है, तो ग-, सबसे डब्ल्यू बी सी में सबसे अच्छा blood में सबसे ज़्यादा कौन से कॉर्पसल्स होते हैं, आरबीसी होता है निन्यानवे परसेंट, हीमोटोक्रेट और पैक्ड सेल्स वॉल्यूम ऑलमोस्ट इक्वल थे, ठीक है। लेकिन अगर पूछे कि ग्रेनुलोसाइट डब्ल्यूबीसी में सबसे ज़्यादा कौन होता है, तो न्यूट्रोफिल, सबसे कम कौन होता है, बेसोफिल। अगर ग्रेनुलोसाइट में पूछे कि सबसे ज़्यादा कौन होता है, न्यूट्रोफिल, सबसे कम बेसोफिल, ठीक है। ये ग्रेनुलोसाइट में पूछे सबसे ज़्यादा कौन होता है, तो लिम्फोसाइट बीस से पच्चीस परसेंट, और, अ, लीस्ट कौन होता है एक ग्रेनुलोसाइट में, तो मोनोसाइट, लेकिन ये सबसे बड़ा होता है, ये सिक्स टू एट परसेंट होता है और सबसे बड़ा होता है, blood में भी सबसे बड़ा, आरबीसी में भी सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, ठीक है। देन इनके नंबर से क्वेश्चन आता है, ठीक है, जैसे कि न्यूट्रोफिल सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव परसेंट होता है, लिम्फोसाइट बीस से पच्चीस परसेंट होते हैं, मोनोसाइट सिक्स टू एट परसेंट होता है, इओसिनोफिल दो से तीन परसेंट होते हैं, यहाँ पे दिया होगा दो से तीन परसेंट, और बेसोफिल जो है लीस्ट होते हैं जीरो पॉइंट फाइव से वन परसेंट होते हैं। अच्छा, ल्यूकोसाइटोसिस, ठीक है, अगर टीएलसी बढ़ गया, जैसे यहाँ पे, अ, साइटोपिनिया करके हमने पढ़ा था ना, पॉली, पॉलीसाइटीमिया, वैसे ही अगर ल्यूकोसाइट का काउंट बढ़ जाए तो ल्यूकोसाइटोसिस, थ्रोम्बोसाइट का काउंट बढ़ जाएगा थ्रोम्बोसाइटोसिस, पीनिया का मतलब कम हो गया, ल्यूकोसाइट का काउंट कम हो गया, टी, टीएलसी कम हो गया, टोटल ल्यूकोसाइट काउंट कम हो गया तो साइटोपीनिया बोल देंगे, ठीक है। जैसे कि बैक्टीरिया वाले कंडीशन में टीएलसी ल्यूकोसाइट डब्ल्यूबीसी का अमाउंट बढ़ जाएगा, ठीक है, लेकिन एड्स टाइफॉइड हो गया तो ये टीएच सेल को आकर के किल कर देते हैं तो यहाँ पे कम हो जाएगा, ठीक है, टीएलसी, तो इसको बोलेंगे ल्यूकोसाइटोपीनिया, पीनिया का मतलब कम हो गया, ठीक है। नेक्स्ट न्यूट्रोफिल, ठीक है, आधा मोस्ट अबंडेंट सिक्सटी से सिक्सटी फाइव परसेंट होता है, क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। बेसोफिल लीस्ट होते हैं, जीरो पॉइंट फाइव से वन परसेंट होते हैं, ठीक है। न्यूट्रोफिल, ठीक है, एंड मोनोसाइट जो कि सिक्स टू एट परसेंट है, फैगोसाइटोसिस, तो ये जो न्यूट्रोफिल है, ये न्यूट्रोफिल है और ये जो मोनोसाइट जो है सबसे बड़ा है, ये, ये फैगोसाइटोटिक नेचर में होते हैं, ये सबसे ज़्यादा होता है लेकिन छोटा होता है माइक्रोपुलिस में, ये सबसे बड़ा होता है, ठीक है। अ, तो थोड़ा लेट से आएगा तो ये मैक्रोपुलिस में ना बाद में आता है, ठीक है। ये फर्स्ट सेल है जो कि, अ, आता है, ठीक है, साइट ऑफ इन्फेक्शन। ये दोनों, ये दोनों मिलके न्यूट्रोफिल मोनोसाइट, ये ग्रे-, एक ग्रेनुलोसाइट का पार्ट है, ये ग्रेनुलोसाइट का पार्ट है, ये दोनों मिलके फैगोसाइटोसिस करते हैं, which destroy foreign organism entering in the body. Question आएगा which destroy foreign, which W B C destroy foreign organism entering in the body, तो neutrophil and, um, neutrophil and monocyte, neutrophil की जगह पी एम एन एल भी बोल देगा, ठीक है, एन एम, ये, ये दोनों आते हैं, ठीक है, एक ग्रेनुलोसाइट का, एक ग्रेनुलोसाइट का, अ, सबसे भारी योद्धा आता है, ठीक है। बेसोफिल जो होता है सिक्रीट करता है हिस्टामिन, सीरोटोनिन, हिपैरिन, ठीक है, ये एनालोगस टू मास्ट सेल होता है, बेसोफिल को बाहर निकाल दो तो ये मास्ट सेल की तरह काम करता है, ठीक है। हिस्टामिन क्या करता है, वेजोडाइलेशन का कर, हिस, ठीक है, फैल गया तो, अ, हिस, ठीक है, तो वेजोडाइलेशन का करता है। सीरोटोनिन स्पीड बढ़ रहा है, ठीक है, स्पीड कर रहा है मतलब कि वेजोकॉन्ट्रिक्शन करेगा, ठीक है। हिपैरिन जो है नेचुरल एंटीकोगुलेंट है जो कि blood में प्रेजेंट होता है, ठीक है, आर इन्वॉल्व में, ठीक है। तो बेसोफिल जो है इन्फ्लेमेशन में, अ, इन्वॉल्व होते हैं, वही इओसिनोफिल जो है इन्फेक्शन में इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। तो कैसे कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है, इन्फ्लामेशन भाई बॉडी में कम होना चाहिए, ठीक है। तो बेसोफिल आ गए जीरो पॉइंट फाइव से जीरो पॉइंट वन परसेंट, ठीक है। और इओसिनोफिल एलर्जी में काम आता है, रजिस्ट इन्फेक्शन में काम आता है, ठीक है, दो से तीन परसेंट होते हैं, ठीक है।
इओसिनोफिल दो से तीन परसेंट होता है, रजिस्ट इन्फेक्शन, ठीक है। इओसिनोफिल ई आई जी ई, यहाँ से ये याद कर लिए, इन्फेक्शन ई ई आ रहा है तो इन्फेक्शन ऐसे याद कर लिए, इनका नंबर हमको याद ही है, ठीक है। और एलर्जी आई जी ई एलर्जी में काम आता है, तो ऐसे हम याद कर लेंगे, ठीक है। Resist and also and also associated with the allergic reaction. Lymphocyte की बात करें बीस से पच्चीस होता है, सेकंड मोस्ट अबंडेंट डब्ल्यूबीसी होता है, ठीक है। और ग्रेनुलोसाइट में, ए ग्रेनुलोसाइट में सबसे अबंडेंट होता है। Are the two types of B और टी सेल होता है, बोथ जो होता है are responsible for immune response of the body. एक सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी करता है, एक ह्यूमरल इम्यूनिटी करता है, ये इसको हेल्प करता है, ठीक है। अब यहाँ से देखते हैं, ठीक है। हमने देखा कि डिफ़ॉल्ट में हमें लेके चलना है, रेड बोन बोन मैरो सब में बनता है, ठीक है। माइलोइड टिश्यू में एरिथ्रोब्लास्ट, ठीक है। न्यूक्लियस एक सिंगल जो न्यूक्लियस रहता है वो बाहर गया, फिर एफ ई आया, ठीक है, हीमोग्लोबिन आया, ठीक है। Exit bone marrow reticulocyte maturation के लिए कोबालामिन चाहिए होता है, हमारा नेचुरल आरबीसी बन गया, ठीक है, नेचुरल शेप का, अदरवाइज डिस्ट्रॉय हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा तो, ठीक है। इसके सरफेस पे दो नेचुरल एंटीजन होते हैं, plasma में भी दो नेचुरल एंटीजन हो गए। लेकिन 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 अगर ब्लड ग्रुप ओ की बात की जाए, ओ माइनस की बात की जाए, ठीक है, तो इसमें कोई भी एंटीजन नहीं है, लेकिन एंटीबॉडी सारे हैं। और वही A B plus blood group की बात की जाए तो यहाँ पे कोई भी एंटीजन वो मतलब कि इस यहाँ पे कोई भी एंटीबॉडी plasma में नहीं है, ठीक है, एंटीजन है तीनों, ठीक है। Most abundant cell in blood कौन है? आरबीसी है। डब्ल्यूबीसी कौन है? तो neutrophil, never let monkey eat banana है, ठीक है। लीस्ट कौन है blood में? तो डब्ल्यूबीसी है, ठीक है। ये मीडियोकर में है, वैसे ये सेल नहीं है, it is a fragment of cell, ठीक है। ओनली इन मैमल्स, ठीक है। प्लेटलेट्स जो होता है ओनली इन मैमल्स में मिलता है, ठीक है। प्लेटलेट्स को मेगा कैरियोसाइट बोलते हैं। अच्छा, मेगा कैरियोसाइट जो होता है, एम से मेगा, एम से बोन मैरो, ठीक है। तो मेगा कैरियोसाइट बोन मैरो में मिलेगा, प्लेटलेट्स blood में मिलेगा, ना कि मेगा कैरियोसाइट blood में मिलेगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसका अगर डिक्रीज नंबर हो गया तो हम बोले तो इसको साइटोपिनिया बोलेंगे, तो थ्रोम्बोसाइटोपिनिया हो गया, ठीक है। अगर डिक्रीज नंबर हो जाए तो क्लॉटिंग डिसऑर्डर हो जाएगा, ब्लड लॉस हो जाएगा। कहाँ पे दिया है? अगर डिक्रीज हो जाए इसका नंबर तो क्लॉटिंग डिसऑर्डर और एक्सेसिव ब्लड लॉस, क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। और ये हमने क्लॉटिंग डिसऑर्डर यही परपोरा डिजीज़ है, जैसे कि ये BloodVessels है, ये रिपेयरिंग का काम करता है, ठीक है। अगर नहीं इसका कम हो गया तो ऐसे blood बाहर आने लगेंगे, ठीक है। तो <clears throat> blood बाहर आने लगेंगे तो blood का लॉस भी हुआ, क्लॉटिंग डिसऑर्डर हमारा परपरा डिजीज़ भी हो गया। इनका लाइफ स्पैन चार दिन का होता है, एक वीक का होता है। ये स्मॉलेस्ट ब्लड एलिमेंट होता है, ये सेल्स नहीं है, ये सेल्स नहीं है, it is a fragment of cells, ठीक है। मेगा कैरियोसाइट बोन मैरो में जो थे स्पेशल बोन मैरो में, उनके ये सेल्स है, टुकड़े हैं, फ्रेगमेंट्स हैं, ठीक है। ये स्मॉलेस्ट ब्लड एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। <clears throat> और बिगेस्ट में ये है, ठीक है। Then हम बात करते हैं eosinophil, I G E L R G acidophil ear, E से इओसिनोफिल, ईयर में हम हेडफोन पहनते हैं तो ऐसा बाइलोब्ड इनका स्ट्रक्चर होता है, ऐसे याद कर लेंगे, ठीक है। दो से तीन परसेंट होते हैं, रजिस्ट करते हैं इन्फेक्शन, इओसिनोफिल पैरासिटिक हो गया, ठीक है, एस्केरिस वगैरह, अस्थमा हे फीवर में ये काम आएगा, ठीक है, एलर्जिक रिएक्शन में ये सभी काम आते हैं, ठीक है, ऐसे याद कर लेंगे। अच्छा, डब्ल्यू बी सी जो होता है वेरी वेरी इन शेप, ठीक है, इनका शेप में वेरिएशन आते रहता है, शेप जो होता है नॉट फिक्स्ड होता है, ठीक है। इओसिनोफिल हमारा पूरा हो गया, ठीक है। बेसोफिल बी बेजो एस आ रहा है तो एस शेप का होता है ये, ठीक है, जीरो पॉइंट वन से zero point zero point five से वन परसेंट होते हैं, बिकॉज हमें इन्फ्लामेशन बॉडी में कम चाहिए तो कम होता है। Histamine vasodilator, vaso serotonin vasoconstrictor, heparin जो है natural anticoagulant analogous to mast cell, ठीक है, इन्फ्लामेशन में काम आएंगे। स्मॉलेस्ट साइज होता है इनका, इनका जो <clears throat> साइज होता है मतलब कि नंबर जो होता है वो कम होता है, मिनिमम नंबर होता है, ठीक है। क्यों होता है हमने देख लिया, इन्फ्लेमेशन के लिए कम चाहिए। दो से तीन लोब्ड होता है, एस शेप का होता है, ठीक है, बेजो एस, एस शेप का होता है, ये क्वेश्चन आएगा। बाइलोब्ड ये होता है, ठीक है, इओसिनोफिल तो हमने ईयरफोन से देख लिया था, ठीक है। न्यूट्रोफिल की बात करें, न्यूट्रोफिल को आखिरी हमारा ग्रेनुलोसाइट का पार्ट है, पी एम एन एल बोलते हैं, पॉलीमॉर्फोन्यूक्लिक लिम्फोसाइट, ठीक है, ये sixty to sixty five percent होता है, ठीक है। ये और मोनोसाइट को एक साथ पढ़ेंगे बिकॉज दोनों फैगोसाइटोसिस करते हैं, हमने यहाँ पे देखा, मतलब ये destroy foreign organism entering the body. लेकिन इनमें से भी अगर देखा जाए सबसे पहले कौन आ जाए, first cell to come at the site of infection कौन आता है, तो हमारा पी एम एन एल आता है, ठीक है, न्यूट्रोफिल आता है। क्यों आता है? बिकॉज ये सबसे ज़्यादा है, sixty to sixty five percent, तो ज़्यादा है तो भाई हर जगह प्रेजेंट होता है तो कहीं भी पहुँच जाएगा, ठीक है। ये इनगल्फ करेगा पैथोजन रैपिडली बिकॉज ज़्यादा ही नंबर है, ठीक है। माइक्रो पुलिसमैन, लेकिन इसको क्यों बोला गया, लेकिन ये ज़्यादा तो है लेकिन इनका साइज छोटा है तो माइक्रो पुलिस में, और ये जो है डी एम एस पी है तो ये माइक्रो पुलिस में है, ये बाद में थोड़ा आता है, ठीक है। ये दोनों which destroy for अगर एंट्री इन द बॉडी, ये दोनों आते हैं बिकॉज फैगोसाइटोसिस होता है। These two are the these two are the only cell जो डायापिडेसिस करते हैं, सारे डायापिडेसिस नहीं करते हैं, ठीक है, मोटिलिटी शो करते हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट, ये मैक्सिमम होता है sixty to sixty five percent, इसकी वजह से ये पहले आ जाते हैं। <clears throat> तीन से पाँच लोब होता है, पी एन एम एल बोलते हैं, मैक्सिमम लोब होता है बिकॉज हमने देखा था कि ग्रेनुलोसाइट लोबुलर होते हैं, ठीक है। डिस्ट्रॉय करता है बैक्टीरिया, वायरस, फैगोसाइटोसिस, डायपिडाइसिस कर सकता है। हर एक डब्ल्यू बी सी डायपिडाइसिस नहीं करता है, न्यूट्रोफिल और मोनोसाइट डायपिडाइसिस करते हैं माइक्रोपोलिस में ड्यू टू द साइज, ठीक है। ये सबसे बड़ा सेल है मोनोसाइट, ठीक है। किडनी शेप का होता है, एम से मोनोसाइट, एम से मैन, मैन के पास किडनी होता है तो किडनी से बोल दो, बीन शेप बोल दो, क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। स्केवेंजर फैगोसाइटोसिस करते हैं, macrophage of the blood diapedesis करते हैं, ये भी डायपिडाइसिस करते हैं, ठीक है। सिक्स से एट परसेंट क्वेश्चन आता है, ठीक है। लार्जेस्ट डब्ल्यू बी सी या फिर ब्लड में भी सबसे लार्जेस्ट होते हैं और इनका लाइफ स्पेन भी ज़्यादा होता है बिकॉज फैगोसाइटोसिस है, ठीक है। देन हम बात करते हैं लिम्फोसाइट की। लिम्फोसाइट में टी लिम्फोसाइट, बी लिम्फोसाइट, ठीक है। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, ये B lymphocyte, humoral immunity, humoral मतलब कि ब्लड और लिम्फ की बात हो रही है, ठीक है। बीस से पच्चीस परसेंट होते हैं, क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। देन आफ्टर अगर <clears throat> लिम्फोसाइट की बात करें तो देखो ये एक ग्रेनुलोसाइट है, ये दोनों मिला के एक ग्रेनुलोसाइट है, ठीक है। तो ये एक ग्रेनुलोसाइट होने के बावजूद भी, ठीक है, देखो इन एक ग्रेनुलोसाइट क्यों है, बिकॉज एक एक न्यूक्लियस है, बीन शेप न्यूक्लियस है, एक एक न्यूक्लियस, ठीक है। देन आफ्टर एक और चीज़ कि ये अगर साइज़ देखा जाए तो ये सबसे बड़ा है, तो भाई ब्लड हो कुछ भी हो सबसे बड़ा ये होगा, ठीक है। ग्रेनुलोसाइट, एक ग्रेनुलोसाइट में सबसे छोटा लिम्फोसाइट हो जाएगा, ठीक है।
और अगर नंबर की बात करें तो लिम्फोसाइट्स 20 से पच्चीस परसेंट होता है, तो ये ग्रेनुलोसाइट में नंबर में ये ज़्यादा हो जाएगा, नंबर में ये कम हो जाएगा, सिक्स टू एट परसेंट ही होते हैं, ठीक है। हमने यहाँ तक कर लिया था। अब हम बात करेंगे थ्रोम्बोसाइट की। Platelets also called thrombocyte are cell fragments, ये सेल नहीं है, सेल के फ्रेगमेंट्स हैं। Only erythrocyte and leucocyte are cell, जिसमें से ल्यूकोसाइट में न्यूक्लियस है, एरिथ्रोसाइट में न्यूक्लियस नहीं है। क्यों नहीं है, देख लिया था। ये सेल के फ्रेगमेंट्स है, ठीक है। अगर क्वेश्चन में सेल दे दे कि प्लेटलेट सेल है तो वहीं पे काट देना है, ठीक है। सेल फ्रेगमेंट पर यहीं से ये कर, दिक्कत करेगा। सेल का फ्रेगमेंट है, सेल नहीं है। Produce from the megakaryocyte, ठीक है। ये megakaryocyte, megakaryocyte bone marrow में होता है, ठीक है, ब्लड में नहीं होता है। Special cell in the bone marrow, ठीक है। रेड बोन मैरो नहीं, बोन मैरो लिखा है, special cell in the bone marrow. Blood normally contains 1.5 lakh से 3.5 लाख पर M M cube of platelets, ठीक है। तो ब्लड इतना M M पर M M cube of में इतना प्लेटलेट्स कंटेन करता है, और प्लेटलेट जो है वैरायटी ऑफ सब्सटेंस को रिलीज करता है, ठीक है, जिसमें से मोस्ट ऑफ विच, यहाँ पे फ्यू ऑफ विच कर देगा एग्जामिनर, ठीक है, most of which are involve in coagulation, ठीक है। तो मेजॉरिटी उसमें से जो होते हैं कोगुलेशन में मदद करते हैं, ठीक है। और clotting of a blood, clotting बोलो कोगुलेशन बोलो, ठीक है। ये क्या रिलीज करते हैं, एंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन। जब भी इंजरी होता है, ट्रॉमा होता है, तो प्लेटलेट्स स्टिमुलेट होंगे, ये एंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन करेंगे, प्लेटलेट अंदर एंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन टिश्यू क्या है, एक्सोथ्रोम्बोप्लास्टिन करेंगे। एंडोथ्रोम्बोप्लास्टिन फैक्टर थ्री है, ठीक है, इसको पीडीजीएफ भी बोलते हैं, प्लेटलेट डिराइव ग्रोथ फैक्टर भी बोल देते हैं, ठीक है। तो most of which involve in coagulation, few कर देगा एग्जामिनर, ठीक है। और यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है रिडक्शन इन देयर नंबर, मतलब कि थ्रोम्बोसाइट के नंबर में रिडक्शन से क्लॉटिंग डिसऑर्डर हो जाएगा, और जो क्लॉटिंग डिसऑर्डर हमने परपरा डिजीज देखा था तो एक्सेसिव ब्लड लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम ब्लड ग्रुप स्टार्ट करेंगे, उसके पहले हम बी सेल टी सेल के बारे में देख लें, because human health and disease में एक काम आता है, ठीक है। बी सेल जो होता है प्रोड्यूस और मैच्योर बोन मैरो में होता है, लेकिन टी सेल प्रोड्यूस तो बोन मैरो में होगा लेकिन मैच्योर थाइमस में होता है, इसीलिए थाइमस को training school for T lymphocyte बोलते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। मैच्योर होगा तो क्या क्या सेल बनेगा, तो देखो क्या क्या बनेगा, टी किलर सेल बनेगा या फिर साइटोटॉक्सिक सेल बोल दो, टी सी सेल बोल दो, टी के सेल बोल दो, टी एच सेल या फिर C D four receptor, T helper cell, ठीक है, T S cell suppressor cell या फिर killer cell, T regulator cell बोल दो, T R cell, T S cell, T M cell, T memory cell, ठीक है। देखो टी के सेल की बात करें तो ये साइटोटॉक्सिक सेल या फिर टी किलर सेल, ठीक है, ये डिस्ट्रॉय करेगा ऑन सेल को, स्पेसिफिकली करेगा, unlike N K cell. Natural killer cell जो है स्पेसिफिकली नहीं मारता, अनस्पेसिफिक मारता है, ये स्पेसिफिकली मारेगा ऑन सेल को, मतलब कि कैंसर सेल, इन्फेक्टेड सेल को मारेगा, ठीक है। कहाँ काम आता है कि C M I cell mediate immunity में हम आ, हमें पता है टी सेल को पढ़ते हैं, तो यहाँ पे ट्रांसप्लांट रिजेक्शन में काम आता है, तो उसके लिए हम साइक्लोस्पोरिन ये देते हैं। क्वेश्चन माइक्रोब वाले चैप्टर से आया हुआ है, फंगस से ये डिराइव होता है, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से, ठीक है, सिम्पी और फेस से हमने ऐसे करके याद किया था बहुत सारा, ठीक है। साइक्लोस्पोरिन ये रूमेटॉइड अर्थराइटिस में भी देते हैं और ऑटो इम्यून डिजीज़ है, ठीक है, ट्रांसप्लांट रिजेक्शन में भी देते हैं। ये क्या करेगा, इम्यून को डाउन कर देगा, तो मतलब कि कॉर्टिसोल वगैरह जो भी इम्यून को डाउन कर देगा हम दे सकते हैं, लेकिन NCERT में साइक्लोस्पोरिन ये दिया है, ठीक है, इनहिबिट सी एम आई, ठीक है।
नेक्स्ट, तो हमने देख लिया मैच्योर कहाँ पे होता है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, ये डायरेक्ट अटैक कर देगा इन्फेक्टेड सेल को, और फॉर एक्टिवेशन रिक्वायर्ड एपी से antigen presence, short term immunity होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका लॉन्ग टर्म इम्यूनिटी होता है, इसका दो टाइप होता है बी सेल का, plasma सेल और मेमोरी बी सेल, ठीक है। और कैन रिकॉग्नाइज एंटीजन डायरेक्टली, ये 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 जहाँ जहाँ मार्क किया है वहाँ से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी है, यहाँ से क्वेश्चन, ठीक है, इम्यूनिटी डाउन, ठीक है। नेक्स्ट ब्लड ग्रुप की बात करेंगे, ठीक है, ये रेशियो हमने देख लिया था। ब्लड ग्रुप की बात करेंगे, ठीक है। As you know blood of human beings different in certain aspect, ठीक है, सर्टेन एस्पेक्ट्स में डिफरेंट होता है, though it appears to be similar, ठीक है, अपीयर सिमिलर होता है लेकिन सर्टेन एस्पेक्ट, यहाँ पे एग्जाम इधर उधर सर्टेन एस्पेक्ट यहाँ से, लेकिन क्वेश्चन यह है, ठीक है। Various type of grouping of blood has been done, ठीक है, वेरियस टाइप ऑफ ग्रुपिंग को डन किया गया है, यहाँ पे only two type of grouping has been done, ऐसे कर देगा एग्जाम नहीं। Two of grouping A B O और R H are widely used all over the world, ठीक है, तो दो ग्रुपिंग को all over the world use किया जाता है, ए बी ओ और आर एच को, ठीक है, ये क्वेश्चन आ जाएगा। अच्छा, ए बी ओ शुरू करने के पहले ए बी ओ पढ़ेंगे फिर आर एच पढ़ेंगे। ए बी ओ शुरू करने के पहले मैं जान लो कि ए बी ओ ब्लड ग्रुप में फिनोटाइप कितने हो गए और जीनोटाइप कितने हो गए। ए बी ओ ब्लड ग्रुप में फिनोटाइप चार हो गए, A B O A B, ठीक है, तो ये चार हो गए फिनोटाइप, ठीक है, blood group A B O और ए बी, चार फिनोटाइप हो गए। जीनोटाइप कितने हो गए, छः जीनोटाइप हो गए। कौन कौन से होंगे ये देख लेना, कौन कौन से होंगे, ठीक है, बिकॉज यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। जीनोटाइप ए बी ओ के कितने हो गए, फिनोटाइप कितने हो गए। अच्छा, ए बी ओ के साथ आर एच भी मिला दो तो फिनोटाइप आठ हो जाएंगे, ठीक है, इसको भी डबल कर देना, ठीक है। ये जो ए बी ओ ब्लड ग्रुप है मल्टीपल एलिलिज्म का एग्जाम्पल है, ये देखो, ठीक है, ए बी ओ ब्लड ग्रुप में फिनोटाइप कितने हो गए, चार होंगे, आर एच भी मिला दो तो कितने हो जाएंगे, देखो आर एच अगर मिला दिया जाए, combining A B O and R H, therefore eight possible blood group type हमें मिल जाएगा, फिनोटाइप आठ प्रकार के मिल जाएंगे, ठीक है। तो ए बी ओ ब्लड ग्रुप हम स्टार्ट कर रहे हैं। ABO blood group is based on the presence और एब्सेंस ऑफ टू सरफेस एंटीजन, ठीक है, तो ये किस चीज़ पे बेस्ड है, बेस्ड ऑन द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ टू, यहाँ पे एग्जाम्पल है टू के जगह कुछ और का देगा, बिकॉज ए बी ओ, तो एंटीजन यहाँ पे दो ही है ना, ये तो कुछ है ही नहीं, इसके पास कुछ है ही नहीं, तो दो सरफेस एंटीजन, सरफेस एंटीजन, ठीक है, सरफेस एंटीजन ओलिगोस कौन सा होता है, ग्लाइकोप्रोटीन होता है, ग्लाइकोलिपिड होता है, ओलिगोसेपराइड, ओलिगोसैकेराइड होता है ये, ठीक है, हमने सेल वाले चैप्टर में देखा था। एंटीजन, एंटीजन का यहाँ पे डिफिनीशन दिया है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। एंटीजन क्या होता है, ये केमिकल्स होते हैं दैट इंड्यूस इम्यून रिस्पॉन्स, ठीक है, तो हर एक व्यक्ति में, ठीक है, ये मतलब हम ओवरऑल लेके चलते हैं, हमें अच्छा सोचना है, तो दो सरफेस हर एक के व्यक्ति में नेचुरल दो सरफेस एंटीजन होता ही होता है, ऑन द सरफेस, सरफेस पे होता है, इधर उधर कर देगा, ऑन द आरबीसी नेमली ए और बी, ठीक है। अच्छा, ब्लड ग्रुप ए में कोई भी एंटीजन नहीं होता है सरफेस पे, ठीक है, लेकिन एंटीबॉडी उसके में होगा, ठीक है, दोनों एंटीबॉडी ए बी दोनों, एंटी ए एंटी बी दोनों, ठीक है। plasma की बात करें, plasma में दो नेचुरल एंटीबॉडी होता है, ठीक है, तो plasma में हमने यहाँ पे देखा था, plasma में ये ये होता है, लेकिन यहाँ पे ग्लोब्यूलिन में दो नेचुरल तो होगा ही, दो नेचुरल ग्लोब्यूलिन तो एंटीबॉडी होगा ही, ठीक है।
दो नेचुरल एंटीबॉडी, ठीक है। Plasma of different individual contain two natural antibody, ठीक है। एंटीबॉडी का definition produce response in produce in response of antigen, ठीक है। ये प्रोटीन है, ठीक है, ग्लाइकोप्रोटीन है जो कि प्रोड्यूस होता है in response of antigen. Antigen का डेफिनेशन था chemical the new immune response, ठीक है। Plasma में होते हैं हमारे दो नेचुरल एंटीबॉडी, ये क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। ये सरफेस पे दो होते हैं भाई, ऑब्वियस है, ये दो होंगे तो इसके खिलाफ भी तो दो ही होगा, तो दो Plasma में होगा, दो नेचुरल एंटीबॉडी, ठीक है। अच्छा, blood group A B positive में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होगा, वैसे ही ओ नेगेटिव में कोई भी एंटीजन नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट, अच्छा, the distribution of antigen and antibody for blood group. तो ये जो एंटी दो एंटीजन है, दो एंटीबॉडी है, तो दो दो मिलकर चार हुए हैं, तो इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये चार ब्लड ग्रुप में हुआ है, ठीक है। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है based on antigen and antibody हुआ है, ठीक है। ये चार ब्लड ग्रुप हमें मिलते हैं, ये बेस्ड ऑन दो एंटीजन और एंटीबॉडी की वजह से मिलते हैं। इधर और कोई कोई इधर कर देगा तो आंसर न डालना, ठीक है, NCERT को फॉलो करना है, ठीक है। एंटीजन एंड एंटीबॉडी की वजह से चार ब्लड ग्रुप हमें फिनोटाइप मिलते हैं, ठीक है। आर एच को भी मिला दे एबीओ सिस्टम में तो आठ हो जाएंगे, ठीक है। A given table in pavilion note that during blood transfusion, any blood cannot be used. Blood of a donor has been carefully matched with the body of a recipient for before transfusion to avoid severe problems clumping. Clumping का मतलब होता है destruction of the RBC, ठीक है। Donor compatibility is also shown in figure, ठीक है। यहाँ पे कुछ देख लें कि फैक्टर्स, ठीक है, factors present on surface of RBC related to heredities antigen, ठीक है, blood antigen, ABO antigen, ठीक है, एबीओ एंटीजन, एबी एंटीजन दो ही होते हैं, ठीक है, because ये मदर फादर पे ही तो ब्लड ग्रुप डिपेंड करता है। अच्छा, जो कॉकरोच होता है जिसको पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना बोलते हैं, इसका ब्लड जो होता है कलरलेस होता है, because haemoglobin नहीं होता, because naming colour उसी के बेसिस पे था। स्टेट इसके पास होता है हीमोलिम्फ, जो कि because इसका ओपन CirculatorySystem आर्थ्रोपोड है, P A R A M परम से हमने देख लिया था, ठीक है, आगे हम देख लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, अगर ब्लड ग्रुप ओ है, ए है, ठीक है, तो अगर ए ब्लड ग्रुप है, इसके आधार कार्ड क्या होगा? अगर एक ब्लड ग्रुप है मतलब ए क्यों है, because इसके सरफेस एंटीजन पे ए एंटीजन है, ठीक है। अगर बी है तो बी क्यों है, because इसके पास आधार कार्ड बी वाला है, ठीक है, तभी तो बी है। ए बी क्यों है, because इसके सरफेस एंटीजन के पास ए बी एंटीजन है, ठीक है। ओ क्यू है तो इसके पास कोई भी एंटीजन नहीं है। तो क्वेश्चन आया था कि ब्लड ग्रुप ओ, ओ क्यों बोलते हैं, because इसके सरफेस पे कोई भी एंटीजन नहीं होता है, या फिर ऐसे बोल दो कि इसके Plasma में, ठीक है, दोनों एंटीबॉडी होता है, ठीक है। ब्लड ग्रुप ए बी को ए बी यूनिवर्सल रिसिपिएंट क्यों बोलते हैं, because इसके Plasma में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता है, तो कोई खतरा नहीं है, ठीक है। ब्लड ग्रुप ए के पास ए एंटीजन होगा, बी के पास बी एंटीजन होगा, ए बी के पास ए बी एंटीजन होगा, ए बी के ओ के पास कोई भी एंटीजन नहीं होगा, देखो खाली है वो, ठीक है। अच्छा, जब ए है, ठीक है, तो इसके Plasma में नेचुरल एंटीबॉडी क्या होगा? Plasma में इसके पास एंटी बी होगा, because भाई बी के खिलाफ ही तो बनाएगा, because ए तो इसके पास है ही, ए तो है ही, बी इसके पास नहीं है, ठीक है। वैसे ही बी एंटीजन है, ठीक है, अगर ब्लड ग्रुप ओ बी वाला है तो उसके एंटीबॉडी plasma में कौन सा एंटीबॉडी बॉडी होगा, एंटी ओ होगा, बिकॉज एंटी ए वाला ए एंटीजन उसके पास है ही नहीं, तो क्या ही वो करेगा, ठीक है। वैसे ही ए बी ब्लड ग्रुप है, ठीक है, तो इसके बाद तो एंटीजन ए भी है बी भी है, ठीक है, तो इसके पास कोई भी एंटीबॉडी नहीं होगा, ठीक है, बिकॉज इसको भी पहचानता है, इसको भी पहचानता है, ए इसको ब्लड ग्रुप दे दो, ठीक है, या फिर ए ब्लड ग्रुप दे दो, बी ब्लड ग्रुप दे दो, ओ में कुछ है ही नहीं तो ओ दे दो, कुछ भी दो, दे दो, तो इसको यूनिवर्सल रिसिपिएंट बोलते हैं, ठीक है। आर एच बी आ गया तो यूनिवर्सल रिसिपिएंट हो गया, ठीक है, ठीक है। आर एच आ गया तो इसके बाद एक दो तीन एंटीजन हो गया, कोई भी एंटीबॉडी नहीं। वै-, वैसे ही इसको यूनिवर्सल डोनर बोलेंगे, ठीक है, एक दो, दो हो गया टोटल एंटीबॉडी इसके, अ, plasma में, ठीक है, दो और तीन आर एच बी लगा दें तो तीन, ठीक है, एंटीबॉडी इसके plasma में, ठीक है। तो ये हमने देख लिया कैसे क्या होता है, ठीक है। From the above mentioned table, uh, ta-, table, it is evident that blood group O can be donated to a person with another blood group and O blood group and a universal donor. तो ये बोल रहा है कि O blood group जो होता है यूनिवर्सल डोनर होता है, ठीक है, ए बी ओ में। लेकिन अगर आर एच बी मिला दें तो O माइनस, बिकॉज अगर O प्लस कर दें, ठीक है, तो ये मान लो ए माइनस है तो इसको तो नहीं तो यहाँ पे आर एच का लफड़ा हो जाएगा, ठीक है, लेकिन ओ माइनस है तो ये यूनिवर्सल डोनर हो जाएगा, ठीक है। तो इसके पास, इसके पास कोई भी एंटीजन नहीं होगा, ठीक है, ना ही ए बी होगा, ठीक है, और भाई ये माइनस है तो आर एच एंटीजन भी नहीं होगा, लेकिन इसके plasma में तीनों एंटीबॉडी होगा, anti A, anti B, anti R H antibody, ठीक है। वैसे ही ए बी ब्लड ग्रुप जो होता है ये यूनिवर्सल रिसिपिएंट होता है, ठीक है, ये आ, इसमें प्लस भी मिला दे आर एच फैक्टर वाला तो तीन एंटीजन हो गया, एक दो और तीन, इसके सरफेस पे तीनों एंटीजन है तो तीनों को पहचान लेगा ये, ठीक है। लेकिन इसके, अ, plasma में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होगा, बिकॉज तीनों तो हैं, क्या ही दिक्कत है, ठीक है, तीनों को मिला लो, सबको पहचानते हैं हम, इसका ये पंगा हो जाएगा, ठीक है। ए बी को ए बी क्यों बोलते हैं, बिकॉज इसके plasma में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता। ओ को ओ मतलब कि यूनिवर्सल डोनर क्यों बोलते हैं, बिकॉज इसके पास कोई भी एंटीजन नहीं होता है, ठीक है, एंटीबॉडी होगा, ये खुद नहीं लेगा लेकिन देगा, ठीक है। वो सिर्फ ओ से ही ब्लड ले सकता है, किसी और से नहीं लेगा, ठीक है। वो भी अगर ओ माइनस है तो ये किसी को भी दे देगा, यूनिवर्सल रिसिपिएंट डोनर, ठीक है। नेक्स्ट एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस वाला हम कंडीशन देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ऊपर ऊपर से देख लेते हैं, ठीक है। अगर पेरेंट्स, ठीक है, अगर मेल पॉजिटिव है, नेगेटिव भी हो, ठीक है, फीमेल मैंडेटरी है, नेगेटिव होनी चाहिए, आर एच नेगेटिव फीमेल होनी चाहिए, मतलब फीमेल के पास कोई भी एंटीजन सरफेस पे नहीं होगा, मतलब कि उसके plasma में एंटीबॉडी आर एच एंटीबॉडी होगा, ठीक है। अगर पहला चाइल्ड होगा, दो कंडीशन होगा, आर एच नेगेटिव चाइल्ड हुआ तो सेफ है, आर एच पॉजिटिव चाइल्ड हुआ तो फर्स्ट टाइम में सेफ है, लेकिन सब्स्टिट्यूएंट प्रेगनेंसी हुआ, ठीक है, आर एच यहाँ पे थोड़ा सा लीकेज हो गया, बिकॉज लीकेज नहीं होता है बिकॉज ऑफ प्लेसेंटा, ठीक है, लेकिन अगर लीकेज हो गया डिलीवरी के टाइम, ठीक है, तो यहाँ पे आर एच नेगेटिव बच्चा होगा, ये तो सेफ है, लेकिन आर एच पॉजिटिव बच्चा हुआ तो लीकेज हुआ था, तो इसके, इसके plasma में हमारा एंटी आर एच एंटीबॉडी बन गया था, अगर बच्चा के कांटेक्ट में गया तो यहाँ पे एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस कर देगा, मतलब कि एरिथ्रो का ब्लास्ट होना, ब्लास्टोसिस फिटालिस फिटस का, इसको हीमोलिटिक डिजीज इन न्यूबॉर्न भी बोल देते हैं। तो अगर एरिथ्रोब्लास्टोसिस हो जाएगा तो एनीमिया होगा, एनीमिया होगा तो भाई खून की कमी होगा तो पीलापन होगा, तो जॉन्डिस हो जाएगा, और फैटल भी हो सकता है एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस, ठीक है। तो ऐसे याद नहीं है एनीमिया जॉन्डिस नहीं, एन, देखो एरिथ्रोब्लास्टोसिस होगा तो एनीमिया कंफर्म है होगा, तो जॉन्डिस भी हो जाएगा, ठीक है। और इसमें क्या होगा कि बीपी जो है कम हो जाएगा, ठीक है, लेकिन पल्स रेट जो है वो हाई हो जाएगा, ठीक है। हम यहाँ पे भी देखेंगे, यहाँ पे, ठीक है। आर एच ब्लड ग्रुपिंग की बात करें, another antigen R H antigen similar to the one present in rhesus monkey. R H क्यों बोलते हैं? बिकॉज रीसस मंकी में सिमिलरली प्रेजेंट था, इसीलिए इसको आर एच बोलते हैं। Is also observe on the surface of RBC majority. तो कितने परसेंट पॉपुलेशन हमारा आर एच पॉजिटिव होता है? तो eighty percent population R H positive होता है। क्वेश्चन आएगा कितने परसेंट पॉपुलेशन हमारा आर एच नेगेटिव होता है? तो बीस परसेंट पॉपुलेशन आर एच नेगेटिव होता है। आर एच है, आर एच एंटीजन, आर एच मतलब कि पॉजिटिव मतलब कि आर एच है, आर एच नहीं है मतलब कि आर एच नेगेटिव, ठीक है। Of human, such individuals are called R H positive, ठीक है। आर एच पॉजिटिव मतलब कि एंटीजन है उनके सरफेस से, मतलब कि एंटीबॉडी नहीं होगा, बिकॉज है ही तो क्या ही दिक्कत है, ठीक है। And those who have antigen are absent called R H negative. अगर एंटीजन इनके पास नहीं है, ठीक है, तो इनके plasma में anti, anti R H antibody बन जाएगा, ठीक है। तो an RH negative person if exposed to RH positive blood will form a specific antibody against the RH antigen, ठीक है। अगर RH negative person है, RH positive से इनका वार्तालाप हुआ तो ये अगेंस्ट में आर एच एंटीजन अपने plasma में बना के रख लेगा, ठीक है। सेकेंड बार में वॉर करेगा, क्लम्पिंग कर देगा। Therefore R H group should be must be match before transfusion, ठीक है, मस्ट है, शुड बी, शुड बी मैच, ठीक है, should be, should also be match before transfusion, ठीक है, इसको भी मैच करना काफ़ी जरूरी है। Special case of R H incompatibility जो को मिसमैचिंग बोलते हैं, has been observe between the R H negative pregnant mother. तो मदर हमेशा आर एच नेगेटिव होगा, बिकॉज मदर के पास कुछ है ही नहीं, अगर बच्चा के पास पॉजिटिव है इधर आ गया तभी तो बनेगा, तो मदर हमेशा आर एच नेगेटिव होनी चाहिए और बच्चा जो है आर एच पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। आर एच नेगेटिव मदर, ठीक है, with R H positive blood of the foetus, ठीक है, फीटस का जो ब्लड है आर एच पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है, फर्स्ट प्रेगनेंसी में तो बच जाएगा, ठीक है। R H antigen of the foetus do not get, तो आर एच जो एंटीजन है, ठीक है, बिकॉज आर एच पॉजिटिव है तो आर एच एंटीजन है इसके पास, ठीक है, मदर के पास आर एच एंटीजन नहीं है, तो R H antigen of the foetus do not get expose to the R H negative blood of the mother in the first pregnancy, ऐसा नहीं होता है। As the blood are well separated by the placenta, blood जो होता है प्रेगनेंसी के टाइम में मदर और फीटस का ब्लड का एक्सचेंज नहीं होता है बिकॉज प्लेसेंटा होता है, ठीक है। लेकिन however during the delivery of the, लेकिन डिलीवरी के वक्त पॉसिबिलिटी होता है, यहाँ पे एग्जाम में इधर पॉसिबिलिटी होता है एक्सपोजर हो गया of the possibility exposure of the maternal blood to a small amount of the R H positive blood from the foetus. तो मैटरनल मतलब कि मदर में आर एच पॉजिटिव अगर चला गया थोड़ा सा भी पॉसिबिलिटी होता है, इन सच केस मदर जो होती है स्टार्ट कर लेगी preparing antibody against R H antigen, जो बच्चा का अभी आर एच था तो उसका एंटीजन गया, ये बनाना इन्होंने शुरू कर दिया, ठीक है।
In her body, ठीक है, in case of her subsequent pregnancy, मतलब ये फर्स्ट प्रेगनेंसी तो सही होगा, लेकिन सब्सिक्वेंट प्रेगनेंसी में क्या होगा, द आर एच एंटीबॉडी, ठीक है, the R H antibody from the mother, तो मदर, मदर थी तो मदर ने के पास गया तो मदर के पास एंटीजन नहीं था तो उसने एंटीबॉडी बना लिया, उसके लिए तो भाई, अ, एलियन था वो, ठीक है, तो एंटीबॉडी उसने बना लिया from the mother, R H negative can leak into the blood of foetus, can leak, always leak नहीं, कैन लीक, यहाँ से एग्जामिनर खेलेगा, फीटस आर एच पॉजिटिव और डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है, वो तो भाई आर एच पॉजिटिव है, यहाँ पे आर एच एंटीबॉडी चला गया, ठीक है, तो वो तो भाई खिलाफ काम करता है, ठीक है, तो वो डिस्ट्रॉय कर देगा फीटल आर बी सी को, ठीक है, मतलब डिस्ट्रॉय कर देगा फीटल आरबीसी को, और ये फैटल भी हो सकता है, और, और, और ये तो फैटल डेडली भी हो सकता है, और एनीमिया कॉज कर देगा, ठीक है, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस, ठीक है, एनीमिया कॉज कर देगा, तो एनीमिया से जॉन्डिस हो जाएगा, येलो स्किन हो जाएगा, ठीक है, बिलिरुबिन का संख्या बढ़ जाएगा, ठीक है, this condition is called erythroblastosis fetalis या फिर हीमोलिटिक डिजीज इन न्यूबॉर्न, ठीक है, this can be avoided by administration anti R H antibody to the mother, ठीक है, यहाँ पे एग्जामिनर मदर की जगह चाइल्ड कर देगा, नहीं, बिकॉज एंड देख मदर ने बनाया है ना एंटीबॉडी, तो एंटी आर एच एंटीबॉडी किसको देंगे, मदर को देंगे, ठीक है, मदर को प्रॉब्लम है, ब-, बच्चे को थोड़ी देंगे, मदर सब कर रही है, मदर भेज दे रही है उधर खून, ठीक है, सेकंड प्रेगनेंसी में, ठीक है, इमीडिएटली यहाँ पे एग्जामिनर कुछ और कर देगा, immediately after the delivery of the first child, ठीक है। अब हम देखते हैं, देख अगर मदर आर एच पॉजिटिव है, बच्चा आर एच पॉजिटिव है तो सक्सेसफुल प्रेगनेंसी, ठीक है, आर एच नेगेटिव मदर है, आर एच नेगेटिव बच्चा सक्सेसफुल, ठीक है, आर एच नेगेटिव मदर है, आर एच पॉजिटिव बच्चा है, तो अगर पहला बार तो सक्सेसफुल हो जाएगा, लेकिन, लेकिन फर्स्ट टाइम में तो सक्सेसफुल हो गया, लेकिन आर एच नेगेटिव मदर है और सेकंड टाइम प्रेगनेंसी हो रहा है और आर एच नेगेटिव फीटस भी है, तो यहाँ पे फेल हो सकता है, ठीक है, जो कि फैटल भी हो सकता है, ठीक है, यहाँ पे लिखा होगा जो कि फैटल हो सकता है, ठीक है, फैटल हो सकता है और एनीमिया और जॉन्डिस को कॉज कर देगा, ठीक है। तो यहाँ तक हमने देख लिया है कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ। अब देखेंगे कोगुलेशन ऑफ ब्लड।